What is crawlers, यही आपका क्वेश्चन है। आई थिंक आप लोगों को यही जानना चाहते हो, तो अगर यही जानना चाहते हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो के ऊपर आए हो। और जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक था वो भी यही था। बेसिकली न्यू व्यूअर्स हैं जो डायरेक्टली ये सर्च करके आए कि क्रॉलर्स क्या हैं, रोबोट्स क्या होते हैं, तो उनको मैं बताना चाहता हूँ कि ये बेसिकली हमारी एक सीरीज़ चल रही है डिजिटल मार्केटिंग की, जिसके अंदर मैं डिटेल में आप लोगों को डिजिटल मार्केटिंग की पूरी जर्नी करवा रहा हूँ। तो वो लोग जिनको नहीं पता, आपको डिस्क्रिप्शन में Playlist मिल जाएगी, लिंक मिल जाएगा, आप क्लिक करो और वो Playlist स्टार्टिंग से देखनी स्टार्ट करो, तो आपको ये क्रॉलर्स का कॉन्सेप्ट भी ईजिली समझ आएगा। आप ट्राई करो कि इससे पहले वो वीडियोस देख लो तो आपके लिए बेटर होगा। डिजिटल मार्केटिंग क्या है, seo क्या है, फिर क्रॉलर्स क्या है, ठीक है। अभी मैं शुरू करता हूँ what is crawlers, ठीक है। क्रॉलर्स को अगर हम लोग डिफाइन करते हैं इजी लैंग्वेज में, देखो क्रॉलर्स कुछ नहीं है, ये एक नाम, एक जेनरिक नाम दिया गया है इसको। बेसिकली क्रॉलर्स एक स्क्रिप्ट है, एक प्रोग्रामिंग की छोटी सी स्क्रिप्ट है, बस उसमें उसको ऑर्डर दिए गए हैं कि आपने ये काम करना है। वो काम क्या है वो मैं आप लोगों को अभी समझाता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं प्रभशरण सिंह और आप देख रहे हैं how it is. तो सबसे पहले हम बात करते हैं ये क्रॉलर्स होते क्या हैं, इनका काम क्या होता है, ये क्या चीज़ क्या है, ये कोई कीड़ा है, कोई कुछ है, क्या है, ये सारा फंडा मैं आपका क्लियर करता हूँ लॉजिकली। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बीच में स्किप मत करना, थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा चीज़ें समझने के लिए। देखो सबसे पहले मैं बात करता हूँ क्रॉलर्स। क्रॉलर्स एक नाम है, बेसिकली एक स्क्रिप्ट का नाम दिया गया। क्रॉलर्स उनका टाइप को एक, एक कहते हैं ना प्रजाति है ये बेसिकली। तो वो प्रजाति के काम क्या होते हैं बेसिकली, जो क्रॉलर्स है उसका काम क्या है, क्रॉलर्स का काम बेसिकली क्या होता है, इसको एक ऑर्डर दिया जाता है कि आपने वेबसाइट्स के ऊपर जाना है, पूरे इंटरनेट पे जितनी वेबसाइट्स हैं जो भी आपको अलाउ कर रही हैं बेसिकली गूगल के अकॉर्डिंग या याहू, बिंग, सबके अपने अपने रोबोट्स होते हैं, क्रॉलर्स होते हैं बेसिकली। तो ये सपोज हम लोग गूगल का एग्जांपल लेके चल रहे हैं, गूगल ने एक crawler डिज़ाइन किया हुआ है। वो क्या करता है, जैसे ही कोई नई वेबसाइट बनती है वो चाहती है गूगल को सबमिट करवाना, अपने आप को गूगल के रैंकिंग में लाना, तो ये क्रॉलर्स जाएंगे उसकी वेबसाइट के ऊपर और उसकी सारी कोडिंग है जितनी भी उसका एक HTML की कोड से स्टार्ट होता है और एंड तक, बिल्कुल एंड HTML तक जितना भी कोड लिखा है, ये क्रॉलर्स क्या करते हैं उन सारे कोड्स को शुरू से पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, ये वेबसाइट का टाइटल क्या है नोट कर लिया, इसका कलर क्या है, इसमें कौन सी फोटो लगी है, क्या लिखा है, पैराग्राफ कितने हैं, वर्ड्स कितने हैं, हर चीज़ पूरा एनालिटिकली उसको पूरा कैटेगराइज करके वेल मेंटेन करके ये जाते हैं और गूगल के पास जाके बोलते हैं लो गूगल आज मैं आपके लिए ये लेके आया हूँ। तो गूगल क्या करता है, उस पूरे कंटेंट को एक अपनी जो उसके पास सपोज एक पूरा का पूरा डायरेक्टरी बनी हुई है, उस डायरेक्टरी के अंदर गूगल क्या करता है उन सारी फाइल्स को अकॉर्डिंग कैटेगरी, सपोज वो गया था डिजिटल मार्केटिंग की कोई वेबसाइट सर्च करने के लिए, तो उसने देखा कि इंडिया, इंडिया के अंदर वो वेबसाइट थी, इंडिया के अंदर फॉर एग्जांपल चंडीगढ़ में वो वेबसाइट थी, चंडीगढ़ के सेक्टर 34 में वो जो ऑफिस है जिसकी वो वेबसाइट है बेसिकली, वो कैटेगरीज पूरी की पूरी उसने गूगल ने क्या किया हर कैटेगरी के अकॉर्डिंगली उसको वहाँ रख दिया। तो अब जैसे कोई गूगल पे सर्च करता है कि digital marketing institute in Chandigarh sector 34, तो गूगल को एकदम क्लियर हो जाएगा कि ओके डिजिटल मार्केटिंग की ये फाइल थी, ये चंडीगढ़ था, मतलब इंडिया के अंदर ये चंडीगढ़ था, इसमें 34 सेक्टर था, ये डिजिटल मार्केटिंग की फाइल थी। तो वो क्या करेगा, फटाफट उसमें ढूंढ के वो जाके यूजर्स को सर्च उसमें रिजल्ट दे देगा। अब हम लोग अपने टॉपिक के ऊपर वापस आते हैं बेसिकली कि ये क्रॉलर्स क्या हैं। क्रॉलर्स बेसिकली क्या है, गूगल ने, इंजीनियर्स ने एक स्क्रिप्ट तैयार की हुई है, एक स्क्रिप्ट कोड लिखा हुआ है, जिस कोड को एक काम दे दिया है कि आपने वेबसाइट के ऊपर जाना है और ये डाटा कलेक्ट करके कॉपी करके लेके आना है, दैट्स इट. वो क्रॉलर्स का ये काम होता है। तो क्रॉलर्स क्या होते हैं बेसिकली, ये एक, इनको हम लोग बोट्स भी बोलते हैं, स्पाइडर भी बोलते हैं, रोबोट्स भी बोलते हैं, ये अलग अलग नाम है इनके, बहुत अलग अलग नाम है। आ, क्योंकि क्रॉलर्स और हम लोग इसको स्पाइडर क्यों नाम दे देते हैं, बिकॉज इसके पीछे रीज़न क्या है कि ये एक वेब की तरह काम करते हैं, क्रॉल करते हैं, मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, मतलब आगे आगे फैल ही जाते हैं। लाइक मैं एक वेबसाइट के ऊपर गया, जैसे ही एक रोबोट एक वेबसाइट के ऊपर गया, उसको वहाँ पे एक लिंक मिला, उसने क्या किया, उस लिंक एक, एक अपना पार्ट यहीं छोड़ दिया, वहीं से एक नया अपनी कॉपी निकाली, वो कॉपी अपना रोबोट का एक नया कॉपी निकली, वो उस लिंक के ऊपर गया, उस लिंक की वेबसाइट पे जाके उस वेबसाइट को शुरू कर दिया। ये अभी ये इसको पूरा रीड कर रहा है, ये एक लिंक देखा, दूसरा लिंक देखा, जितने भी इसको लिंक मिलते रहेंगे ये अपना एक नया हिस्सा, अपने शरीर में से एक नया हिस्सा निकाल के उसकी वेबसाइट पे भेज देता है। मतलब कि सपोज यहाँ दस लिंक हैं, रोबोट आया, एक वेबसाइट है, उसके दस लिंक है, रोबोट आया, पहली लिंक पे गया, उसने लिंक पढ़ा, अपना एक अलग से एक नया कॉपी निकाली, अपना एक डुप्लीकेट निकाला, वो डुप्लीकेट क्या करता है, वो एक ओरिजिनल यहीं रहेगा, डुप्लीकेट यहाँ से निकल के उस वेबसाइट पे जाएगा, ठीक है। ये यहाँ गया, फिर ये नीचे गया, इसने देखा दूसरा लिंक मिल गया वेबसाइट में, वो इस लिंक पे डुप्लीकेट बनाएगा, रोबोट भेज देगा एक दूसरा। ये नीचे गया, थर्ड लिंक पे गया, कॉपी डुप्लीकेट किया, फिर आगे निकल गया। मतलब ये प्रोसेस आप लोग देख रहे हो, यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है, ये डुप्लीकेट डुप्लीकेसी जो चल रही है, यही उस स्क्रिप्ट का काम है कि आप वेबसाइट को ग्रैब करो, उसका अगर आपको नीड है दूसरी वेबसाइट पे जाने की तो आप देखो, सोच के देखो, अगर एक रोबोट जा रहा है लिंक पे, डाटा कलेक्ट किया, वापस आया, फिर दूसरे लिंक पे गया, डाटा लिया, वापस गूगल पे गया, अब सोचो कितना टाइम लग जाएगा। गूगल ने क्या कहा, एक मल्टी अपने आप में से डुप्लीकेट बनने वाली क्षमता बना दी इनको, एक स्क्रिप्ट बना दी कि लिंक पहले पे गया डुप्लीकेट निकला, दूसरे पे गया डुप्लीकेट निकला, तीसरे पे गया डुप्लीकेट निकला। अब आप ध्यान से समझना, जो यहाँ टिका है वो एक रोबोट, वो इस वेबसाइट की जिम्मेवारी ले रहा है, जो नेक्स्ट लिंक पे गया है वो उसकी जिम्मेवारी ले। अब पहले वाले को उस वेबसाइट पे 10 लिंक मिलते हैं तो वो आगे अपने 10 डुप्लीकेट उस वेबसाइट पे निकाल देगा, उसको 10 निकलते हैं वो आगे 10 पे निकाल देगा। मतलब ये चेन चलती रहेगी, एक मकड़ी के जाल की तरह फैलता रहेगा, पूरा एक जाल है ये, पूरा एक नेटवर्क है। तो इस नेटवर्क को बेसिकली नेटवर्क को ध्यान में रखते हुए इनको हमने एक नाम दे दिया स्पाइडर का, कि जैसे एक मकड़ी जाल में पूरा चलती है, क्रॉलर्स होते हैं, क्रॉल करते करते आगे से आगे आगे से आगे लिंकअप होकर चलते जा रहे हैं, समझ रहे हो ये चीज़। तो क्रॉलर्स का बेसिकली काम क्या होता है, गूगल क्रॉलर्स के ऊपर ही डिपेंड है। क्रॉलर्स क्या कर रहे हैं, जाके पूरी वेबसाइट का डाटा कलेक्ट करके ला रहे हैं। ये जो मेटा टैग्स हम अभी पढ़ेंगे आगे, मेटा टैग्स ऑन पेज के अंदर पढ़ेंगे कि मेटा टैग्स क्या होते हैं। तो मेटा टैग्स बेसिकली ये रोबोट्स की लैंग्वेज समझने के लिए, मतलब गूगल के जो मैं आप लोगों को पिछली वीडियो में मैंने बताया था S E O what is S E O की वीडियो में कि search engine काम कैसे करता है, गूगल सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या है, जब गूगल और हमारी वेबसाइट के बीच में अंडरस्टैंडिंग होता हो, ये ये जो प्रोसेस है बेसिकली ये यही वो रोबोट्स हैं जिनको गूगल भेजता है, जिनके लिए हम लोग अपनी वेबसाइट तैयार कर रहे हैं बेसिकली। ये ये टी, इंस्पेक्शन टीम है, अगर हम इजी लैंग्वेज में बात करें, ये एक इंस्पेक्शन टीम है जो हमारी वेबसाइट को इंस्पेक्ट करती है, पूरा डाटा कलेक्ट करके गूगल को जाके खबर करती है, मतलब हमारी सारी चुगलियाँ लेके गूगल को बताते हैं कि इसने वेबसाइट में ये रंग डाला था, इसने इतनी बार ये वर्ड यूज़ किया, इतनी बार ये किया है, वो किया है, हर चीज़ वो स्टोर करके गूगल को देता है, गूगल उसको संभाल के रखता है। फिर उसके अकॉर्डिंगली वो उसने गूगल ने क्या किया, एक सेल्फ बना रखी है कि सबसे अच्छी चीज़ जो उसको कैटेगरी वाइज उस टॉपिक में मिलती है वो सबसे टॉप पे रख देता है। फिर ऐसे ऐसे करके सारी एक लिस्ट उसने पूरा मेंटली ऑटोमेटिकली सब कुछ उसने तैयार कर रखा है ऑलरेडी। अब जैसे कोई सर्च करेगा digital marketing institute in Chandigarh sector 34, तो सेक्टर 34 वाली लिस्ट में जितने भी वेबसाइट्स उसने रखी होंगी संभाल के क्रॉल करके, वो उन सारी वेबसाइट की ये पूरी की पूरी सेल्फ को एज इट इज़ वहाँ आके गूगल की सर्च के ऊपर ऐसे आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। ये इमेज में आपको दिख रहा है जैसे गूगल की जो सर्च में ये जो लिस्ट आ रही है, बेसिकली इस टाइप में गूगल एक पूरा का पूरा आपको लिंक्स ला के रख देगा कि आप देख लो इसमें से मेरे अकॉर्डिंगली बेस्ट ये है, बाकी आप देखो क्या बेस्ट लगता है आपके अकॉर्डिंगली। अगर ये बेस्ट है, मतलब सौ में से अगर अस्सी बंदे पहले लिंक की जगह चौथे लिंक पे जाके क्लिक करें तो गूगल उसको टॉप पे कर देगा। मैटर ये नहीं करेगा आपने seo कितनी अच्छी करी है, मैटर ये करेगा यूज़र को क्या मिल रहा है। तो एंड में ये चीज़ लास्ट वीडियो में मैंने बात की थी कि जो यूज़र को खुश करना सीख गया वो seo में रैंकिंग करना सीख जाएगा, गूगल में रैंकिंग करना सीख जाएगा। तो हमारा फोकस गूगल को या इन चीज़ों को पटाना नहीं, हमारा फोकस है यूज़र के क्वेश्चंस का आंसर प्रॉपरली देना, उनको सेटिस्फेक्शन देना, ताकि वो दोबारा गूगल पे भी जाए और हमारी वेबसाइट पे भी आए। ठीक है, ये क्रॉलर्स का सिस्टम समझ आया। अभी क्रॉलर्स क्या हैं क्या नहीं है, इसकी सारी डिपेंडेंसी अगली वीडियो के ऊपर है। अभी ये वीडियो यहाँ पे शॉर्ट में ही रहेगी, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को मैं समझाने वाला एल्गोरिदम क्या होती है, एल्गोरिदम को पूरे डिटेल में लॉजिक समझाऊंगा। क्रॉलर्स के ऊपर इतना ज़्यादा हमारा नहीं है कोई ऐसी समझने वाली चीज़, बेसिक सी टर्म है, एक स्क्रिप्ट है जिसका काम है वेबसाइट से डाटा कलेक्ट करके गूगल तक पहुंचाने का, एक प्रोसेसिंग हो रही है। इनका, इनको हम लोग क्रॉलर्स बोल देते हैं, रोबोट्स बोल देते हैं, बोट्स बोल देते हैं। तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट इतना ही था। अब इनके जो काम है बेसिकली करने के, इनके डिपार्टमेंट्स होते हैं अलग अलग, वो जो डिपार्टमेंट्स हैं वो एल्गोरिदम्स मैं आप लोगों को क्लियर करूँगा। तो इसके लिए मैं आप लोगों को अभी नेक्स्ट वीडियो प्रेफर करूंगा, ठीक है। ये वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो हमारी रहेगी एल्गोरिदम के ऊपर। बी श्योर कि आप लोग जो जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही मेरी आएगी आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और प्लस अब कमेंट सेशन में आप लोग एक बार मेरे को थोड़ा सा क्लियर कर दो कि आप लोगों को रोबोट्स का ये क्रॉलर्स का जो प्रोसेस है, सिस्टम ये समझ आया कि नहीं आया लॉजिकली। अगर नहीं आया तो भी आप क्लियरली बोलो नहीं आया, तो मैं उसको और बेटर वे में दोबारा वीडियो बनानी पड़ेगी, नई वीडियो इसका पार्ट टू लॉन्च करना पड़ेगा, मैं करूँगा। बट आप लोग प्लीज़ यहाँ पे क्लियर कर देना कि आपको समझ आया कि नहीं आया, बिकॉज मैं चाहता नहीं हूँ कि आप में से कोई भी इंसान यहाँ से मतलब पीछे ना रह जाए। बस ये चाहता हूँ कि सबको समझ आए, चाहे वो टेक्निकल बैकग्राउंड से है चाहे नहीं है, चाहे वो छोटा बच्चा है चाहे बड़ा है, बट उसको ये समझ आना चाहिए। इसलिए मैं टेक्निकल टर्म्स नहीं यूज़ कर रहा हूँ, बेसिक बेसिक एक स्ट्रेटेजिकली मैंने ये पूरा कोर्स डिज़ाइन किया, तो आप लोगों को धीरे धीरे समझ आने लगेगा। ठीक है, तो ये वीडियो में इतना ही है आज के लिए, और आप लोग थोड़ा सा प्रैक्टिस करो इसके बारे में और समझो, आर एन डी करो, थोड़ा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे ध्यान दो, सेल्फ स्टडी करो, और इनके नोट्स साइड बाय साइड अपने पास बनाते रहना ताकि आपके पास एक लिस्ट तैयार होती रहेगी। बाकी ये वीडियोस हमेशा यहाँ पे मिलेंगी आपको। और अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगती है तो थोड़ा सा मेरे लिए आप लोग हेल्प ये कर सकते हो कि इसको सजेस्ट कर सकते हो अपने सर्कल में कि आपसे इससे रिलेटेड कोई भी है, कुछ भी आप अपनी फैमिली में किसी के साथ भी ये वीडियोस को आगे शेयर करो ताकि ये आगे से आगे बढ़ती जाए, नॉलेज सबके पास आए और मेरे को भी थोड़ी ग्रोथ मिले और मेरे को भी पता चले कि मेरी वीडियोज़ एक्चुअल में काम कर रही हैं, आप लोगों को समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ठीक है, thank you so much guys इस वीडियोस को यहाँ तक, इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।